हेलो स्टूडेंट्स, आज की स्लाइड में हम पढ़ने वाले हैं कुछ ऐसे डिजीज़ कंडीशन जिनमें कि कुछ स्पेसिफिक टाइप ऑफ आपको क्या देखने को मिलता है, स्टूल देखने को मिलता है। ओके, सो हम देखेंगे कि कौन-कौन से टाइप यानी किस तरीके का स्टूल कौन सी डिजीज़ कंडीशन में देखने को मिलता है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछ लिया जाता है। चलिए, तो पहली कंडीशन जो है वो है हिस्प्रंग डिजीज़। काफ़ी बार पूछी जाती है हिस्प्रंग डिजीज़ या फिर ए गैंग्लियोनिक मेगाकोलोन इसे कहा जाता है। इसमें किस तरीके का स्टूल देखा जाता है, आंसर जाएगा रिबन लाइक स्टूल। कई बार पिछले एग्जाम्स में डायरेक्टली पूछा गया है रिबन लाइक स्टूल देखा जाता है, आंसर जाएगा Hirschsprung disease. Which among the following will be seen in Hirschsprung disease and the answer will be ribbon like stool. चलिए नेक्स्ट में चलते हैं, टाइफॉइड। टाइफॉइड एंड कॉलेरा का तो आपको याद होना चाहिए क्योंकि ये न जाने कितने एग्जाम्स में कितनी बार पूछा गया है। टाइफॉइड में देखा जाता है पी सूप स्टूल, जबकि कॉलेरा में देखा जाता है राइस वाटर स्टूल। दोनों ही अपने आप में वेरी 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 इंपॉर्टेंट, अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टाइफॉइड में पी सूप स्टूल और कोलेरा में राइस वाटर स्टूल। नेक्स्ट है बेरियम मील एनीमा। जिसको भी बच्चे बेरियम मील एनीमा चलता है उस व्यक्ति में वाइट कलर स्टूल देखने को मिलता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाइट कलर स्टूल किसमें देखने को मिलेगा, बेरियम मील एनीमा। नेक्स्ट है इंटूससेप्शन। इंटूससेप्शन की कंडीशन में बच्चे जब आपने देखा होगा टेलीस्कोपिंग हो जाती है इंटेस्टाइन में, तो इंटूससेप्शन की कंडीशन में कंकरेंट जेली लाइक स्टूल देखने को मिलता है। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि कंकरेंट जेली लाइक स्टूल किस में देखने को मिलेगा, आंसर जाता है इंटूससेप्शन में। लेकिन एक बात बच्चे ज़्यादातर ये ध्यान नहीं रखते हैं कि इंटूससेप्शन में दूसरा ऑप्शन वो लिख सकता है ओल्ड ग्रेप लाइक स्टूल। तो चाहे वो ओल्ड ग्रेप लाइक स्टूल लिखे चाहे कंकरेंट जेली लाइक स्टूल लिखे, दोनों ही दोनों किस में देखे जाते हैं, इंटूससेप्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस। ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में क्या देखने को मिलता है, clay colour stool. Clay colour stool देखने को मिलता है ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में, काफ़ी बार पूछा गया है। नेक्स्ट है जो बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग करता है और जो बच्चा फॉर्मूला फीडिंग करता है उनके स्टूल में डिफरेंस होता है। जो बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग करता है उस न्यूबॉर्न में आपको सीडी येलो कलर का स्टूल देखने को मिलेगा, सीडी येलो कलर का स्टूल। जबकि जो बच्चा फॉर्मूला फीडिंग करता है उस बच्चे में पेल येलो कलर का या फिर लाइट ब्राउन कलर का स्टूल देखने को मिलेगा। याद रखना, सीडी येलो कलर का जो बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग करता है और पेल येलो या फिर लाइट ब्राउन जो बच्चा फॉर्मूला फीडिंग करता है। नेक्स्ट है मलीना आपको किस कंडीशन में देखने को मिलेगी? ड्यूोडेनल अल्सर अगर किसी व्यक्ति को है तो मलीना देखने को मिलेगा, यानी blood in stool. Peptic ulcer में ब्लड इन स्टूल यानी मलीना देखने को मिलेगा। कोलोन में इन्फ्लामेशन है तो उसमें भी स्टूल के साथ ब्लड देखने को मिलेगा। और जब भी स्टूल में ब्लड आता है हम उसको क्या कहते हैं? मलीना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्टेट्रिया। स्टेट्रिया बच्चे जब स्टूल के साथ फैट आता है, जब ऐसी कोई कंडीशन जिसमें हमारी बॉडी में फैट एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है और वह फैट स्टूल के साथ बाहर आता है, उसे कहते हैं स्टेट्रिया, और इसको हम बटर स्टूल के नाम से भी जानते हैं। तो कई बार एग्जाम्स में पूछता है स्टेट्रिया की कंडीशन किस में देखने को मिलती है, तो आंसर जाएगा सीलियक डिजीज़। सीलियक डिजीज़ में स्टेट्रिया या फिर बटर स्टूल देखने को मिलता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है ट्रेवलर डायरिया। ट्रेवलर डायरिया का मोस्ट कॉमन कॉज क्या होता है, कई बार पूछा गया है, आंसर जाता है ई कोलाई। आंसर जाएगा ई कोलाई। ट्रेवलर डायरिया जिसे डेली बेली भी बोला जाता है, मोस्ट कॉमन कारण क्या है? E coli. Very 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 important question. Next है ब्लैक टेरी स्टूल बच्चे किसमें देखने को मिलेगा? Black tarry stool, black colour की अगर स्टूल आ रही है तो अपर जीआई ब्लीडिंग में, आप याद रखिएगा जब अपर जीआई ब्लीडिंग होती है तो ब्लैक कलर की स्टूल देखने को मिलती है, जबकि जब लोअर जीआई की यानी कि अपर जीआई में अगर कुछ भी होता है तो जो स्टूल देखने को मिलेगा वो ब्लैक कलर का देखने को मिलेगा, जबकि लोअर जीआई में जब कुछ होता है तो फ्रेश ब्लीडिंग देखने को मिलती है, इसलिए डार्क स्टूल देखने को मिलेगा, ब्राइट स्टूल देखने को मिलेगा, ब्राइट रेड कलर का उसमें स्टूल में आपको ब्लड देखने को मिलेगा, लेकिन अपर जीआई ब्लीडिंग में आपको ब्लैक टेरी स्टूल या फिर डार्क स्टूल देखने को मिलेगा। नेक्स्ट है पेंसिल स्टूल। पेंसिल स्टूल किसमें देखने को मिलता है? कोलोन कैंसर या फिर कोलोरेक्टल पॉलिप्स, दोनों ही कंडीशन में पेंसिल स्टूल देखने को मिलता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हिमेटोचीजिया। हिमेटोचीजिया यानी कि हिमेटोचीजिया यानी होता है स्टूल में फ्रेश ब्लड आना। अगर स्टूल में फ्रेश ब्लड आता है तो उसको कहते हैं हिमेटोचीजिया। हिमेटोचीजिया देखने को मिलेगा इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज़ में। इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज़ में आपको देखने को मिलेगा हिमेटो।
तो हिमेटोसीजिया इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज या फिर हेमरॉइड्स, दोनों ही कंडीशन में आपको हिमेटोसीजिया या फिर फ्रेश ब्लड देखने को मिलेगा स्टूल में। नेक्स्ट एक टर्मिनोलॉजी कई बार पूछी गई है, डिसेंट्री को कैसे डिफाइन करते हैं? जब ब्लड प्लस म्यूकस, जब ब्लड प्लस म्यूकस दोनों ही स्टूल में देखने को मिलेंगे उसे हम कहते हैं डिसेंट्री। पहले भी पूछा गया है डिसेंट्री में स्टूल में आपको क्या देखने को मिलेगा? Blood plus mucus. Okay, next है, जब भी किसी व्यक्ति को आयरन थेरेपी चल रही हो, आयरन चल रही हो, उस व्यक्ति में ब्लैक कलर का स्टूल देखने को मिलेगा, भूलिएगा नहीं। आयरन थेरेपी चल रही हो तो व्यक्ति में ब्लैक कलर स्टूल देखने को मिलेगा, है ना। और आयरन कॉन्स्टिपेशन भी कराता है, ये एक और क्वेश्चन बनता है, कॉन्स्टिपेशन भी आयरन कराता है। ओके, नेक्स्ट है ब्लड इन स्टूल। अगर स्टूल में ब्लड आ रहा है या फिर उसको हम कहते हैं ओकल्ट ब्लड, छुपा हुआ ब्लड, तो स्टूल में ओकल्ट ब्लड या फिर ब्लड को देखने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? बहुत ज़्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा गया है पिछले एग्जामिनेशंस में कि ऑकल्ट ब्लड के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं या फिर स्टूल में ब्लड आ रहा है या नहीं, इसको देखने के लिए जो टेस्ट करते हैं उसका नाम है गुएक टेस्ट। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, गुएक टेस्ट किसके लिए करते हैं? ऑकल्ट ब्लड या फिर ब्लड इन स्टूल के लिए। नेक्स्ट है हिमेटोचीजिया। हिमेटोचीजिया यानी फ्रेश रेड ब्लीडिंग, स्टूल में फ्रेश रेड ब्लीडिंग आना कहलाता है हिमेटोचीजिया। नेक्स्ट आता है परसिस्टेंट डायरिया। अगर किसी भी बच्चे को 14 दिन से ज़्यादा डायरिया हो गया है, यानी 14 दिन से भी ज़्यादा उसके डायरिया कंटिन्यू है, उसको कहते हैं परसिस्टेंट डायरिया। ये पहले के एग्जामिनेशन में डायरेक्टली पूछा हुआ है, परसिस्टेंट डायरिया कब कहेंगे? जब उस बच्चे को जो डायरिया हो रहा है उसकी अवधि 14 दिन से ज़्यादा हो चुकी हो, persistent diarrhoea. Next question, one month diarrhoea किस में देखने को मिलता है? उत्तर जाएगा एचआईवी में। वन मंथ डायरिया किस में देखने को मिलता है? एचआईवी में। नेक्स्ट है most common cause of acute diarrhoea. Acute diarrhoea का सबसे कॉमन कॉज क्या है? Rota virus. Very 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 important पूछा जाता है कि एक्यूट डायरिया जो होता है उसका सबसे कॉमन कारण क्या होता है? Rota virus. नेक्स्ट है cause of death in diarrhoea. जब भी किसी व्यक्ति को डायरिया होता है उसके मरने की जो कॉज है, उसकी डेथ की जो मोस्ट कॉमन कॉज है वो क्या होती है? डिहाइड्रेशन। व्यक्ति की मृत्यु डिहाइड्रेशन की वजह से होती है डायरिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब भी किसी को डायरिया होगा हम क्या क्या देते हैं? दो चीज़ें देते हैं, भूलिएगा नहीं, O R S plus zinc. दो चीज़ें दी जाती हैं, O R S plus zinc. Okay, तो काफ़ी बार पूछ लेता है डायरिया के ट्रीटमेंट के लिए क्या क्या दिया जाएगा, O R S plus zinc. Next है, ये जो ओ आर एस है इसकी ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है बच्चे? याद रखना 245, 245 मिली ऑस्मोल पर केजी।
डायरेक्टली बहुत बार पूछा हुआ है कि osmolarity of O R S, O R S की ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है? 245 मिली ऑस्मोल पर केजी। नेक्स्ट है drug of choice of childhood dysentery. अगर बच्चे में डिसेंट्री हो रहा है, चाइल्डहुड डिसेंट्री की ड्रग ऑफ चॉइस आपसे पूछी जाए तो आप आंसर देंगे सिप्रोफ्लॉक्सासिन। और अगर सिप्रोफ्लॉक्सासिन आंसर में नहीं है या आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इंजेक्शन सेफ्ट्रियाक्सोन दे सकते हैं। लेकिन वो आपसे कभी ना कभी ज़रूर पूछेगा बच्चे कि अगर चाइल्डहुड डिसेंट्री हो रही है तो ड्रग ऑफ चॉइस क्या जाएगी, सिप्रोफ्लॉक्सासिन। और अगर सिप्रोफ्लॉक्सासिन अवेलेबल नहीं है तो इंजेक्शन सेफ्ट्रियाक्सोन। नेक्स्ट है रोटा वायरस, जो कि क्या करवाता है, अभी मैंने आपको बताया एक्यूट डायरिया करवाता है rota virus. Okay, so acute diarrhoea rota virus कराता है। इस रोटा वायरस का जो डायरिया होता है बच्चे, आप देखोगे लाइट ग्रीन STOOL आपको देखने को मिलेगा रोटा वायरस डायरिया में। अगर रोटा वायरस कॉज कर रहा है डायरिया तो 5% लोगों में आपको लाइट ग्रीन STOOL देखने को मिल सकता है। ये प्रश्न वो आपसे कभी भी आने वाले एग्जाम्स में पूछ सकता है। नेक्स्ट है रोटा वायरस या रोटा वायरल की जो वैक्सीन दी जाती है बच्चे, वो 6, 10 और 14 हफ्ते में दी जाती है, 6, 10 और 14 वीक में दी जाती है। और काफ़ी बार प्रश्न आया है कि रोटा वायरल की जो वैक्सीन है वो किस रूट से दी जाती है, आंसर जाएगा ओरल, ओरल रूट से दी जाती है रोटा वायरस। पोलियो भी ओरल रूट से दी जाती है और रोटा वायरस भी ओरल रूट से दी जाती है। नेक्स्ट आता है रोटा वायरल वैक्सीन जो है आप बच्चे को 1 साल तक दे सकते हो। कितने साल तक? 1 साल तक आप बच्चे को रोटा वायरल वैक्सीन दे सकते हो। नेक्स्ट है रोटा वायरल वैक्सीन का साइड इफेक्ट क्या करवा सकता है? इंटूससेप्शन। क्या करवा सकता है? इंटूससेप्शन। तो रोटा वायरल के रिगार्डिंग ये तीन बातें याद रखना, 6, 10 और 14 हफ्ते में देते हैं, 1 साल तक दे सकते हैं सिर्फ, और इंटू से इंटूससेप्शन करवा सकता है। नेक्स्ट है ऐसी तीन वैक्सीन कौन-कौन सी है जिसको जन्म के बाद सिर्फ 1 साल तक दिया जा सकता है, उसके बाद नहीं दिया जाता। तो याद रखिएगा बीसीजी सिर्फ 1 साल तक दिया जाता है, उसके बाद नहीं दिया जा सकता। रोटा वायरस और पेंटावैलेंट, ये तीन नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। बीसीजी, रोटा वायरस और पेंटावैलेंट 1 साल के बाद जब व्यक्ति की बच्चे की आयु 1 साल हो जाती है तो उसके बाद नहीं एडमिनिस्टर कर सकते हो आप, ठीक है। BCG, rota virus and pentavalent.
तो अब देखते हैं आज हमने इस स्लाइड में कितने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए। Childhood dysentery, O R S osmolarity, diarrhoea का treatment, persistent diarrhoea, acute diarrhoea, one month diarrhoea, haematochezia, occult blood के लिए कौन सा टेस्ट करेंगे, आयरन से ब्लैक कलर का STOOL हो जाएगा, pencil colour stool colon cancer में होगा, black tarry stool upper GI bleeding में होगा, ट्रेवलर डायरिया सबसे कॉमनली ई कोलाई से होता है, स्टेट्रिया सीलिएक डिजीज में देखने को मिलता है। उसके बाद फार्मूला फीडिंग में पेल येलो कलर का आएगा, ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस में क्ले कलर STOOL होता है, बेरियम मील में वाइट कलर STOOL देखने को मिलेगा। उसके बाद कोलेरा में राइस वाटर STOOL, टाइफॉइड में पी सूप STOOL, Hirschsprung disease में रिबन लाइक STOOL. ये सारे के सारे क्वेश्चंस काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं बच्चे, नोट डाउन कर लीजिएगा अपने कॉपीज़ में और रोज़ सुबह उठने के बाद इनको रिवाइज करिएगा। NORCET तक आपको ये सारी इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ जो मैं हर स्लाइड में दे रहा हूँ, आपको NORCET तक रोज़ सुबह उठना है और इनको रिवाइज करके ही आगे या फिर क्लासेस जाना है आपको या फिर कोचिंग्स जानी है, तो इनको रिवाइज करके ही जाया करिए, ठीक है। तो अभी भी आपके पास सिक्स मंथ्स है NORCET के लिए, रोज़ थोड़ी थोड़ी चीज़ें अगर आप कवर करोगे तो ईजिली NORCET क्लियर कर सकते हो, ठीक है। और मुझे प्लीज़ कमेंट्स में अपने वैल्यूबल रिस्पॉन्सेस मुझे बता दीजिए, दिया कीजिए, और मैं नेक्स्ट ऐसे ही वीडियोस आपके लिए लेके आ, आते रहूँगा। एक बार वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स मेरे हो जाते हैं तो मैं आपको लाइव क्लासेस प्रोवाइड करूँगा। ओके, सो तब तक के लिए thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।